Hello everyone, welcome to learn with shaifali. तो आज हम class 10 science chapter number 1 chemical reaction and equation की एक्सरसाइज करेंगे। क्वेश्चन नंबर 10 तक हम प्रीवियस वीडियो में कर चुके हैं, पार्ट ए वीडियो में, ठीक है। तो इसमें हम बचे हुए क्वेश्चन करेंगे। हम एक्सप्लेनेशन बहुत अच्छे से पढ़ चुके हैं, इंडेक्स क्वेश्चंस हमने कर चुके हैं। अगर आपने वो एक्सप्लेनेशन नहीं पढ़ी हो, ठीक है, तो आप जाके नीचे प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं या आप मेरे चैनल पे भी वीडियोस आपको मिल जाएंगी, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 11 है आपका, why are decomposition reaction called the opposite of the combination reaction, write the equation for these reactions. तो अब इसमें दो रिएक्शंस की बात करी गई है, that is decomposition and combination reaction. अब डीकम्पोजिशन क्या होता है, जिसमें सिंगल सब्सटेंस को क्या किया जाता है, ब्रेक करके दो से ज़्यादा सब्सटेंसेस को बनाया जाता है, ठीक है। मतलब उसके अंदर से दो या ज़्यादा सब्सटेंसेस निकाले जाते हैं, ठीक है, एक ही सब्सटेंस के अंदर से। और कॉम्बिनेशन क्या होता है, जिसमें दो और मोर सब्सटेंसेस एक साथ मिलकर क्या बनाते हैं, क्या प्रोड्यूस करते हैं, एक सब्सटेंस को प्रोड्यूस करती हैं। तो क्या हुआ, दोनों ऑपोजिट हो गए ना। डिकम्पोजिशन सिंगल सब्सटेंस में से टू और मोर सब्सटेंसेस को ब्रेक डाउन कर देता है, और कॉम्बिनेशन में क्या करता है, दो और से ज़्यादा सब्सटेंसेस जो होते हैं वो क्या प्रोड्यूस करते हैं, एक सिंगल सब्सटेंस प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। तो इसीलिए क्या कहा जाता है, डिकम्पोजिशन रिएक्शन को opposite opposite of the combination reaction कहा जाता है। वही चीज़ मैंने आंसर में भी लिख रखी है, आप पढ़ सकते हैं। In a decomposition reaction, a single substances break down into two or more substances, while in the combination reaction, two or more substances react to produce one substances. ठीक है, दोनों का आप एग्जाम्पल दे सकते हो। देखो डिकम्पोजिशन का क्या है, एक सिंगल सब्सटेंस है, that is copper nitrate. Copper nitrate का मैंने एग्जाम्पल लिया, आप कोई सा भी एग्जाम्पल दे सकते हो जो भी आपको याद आ जाए डिकम्पोजिशन का, ठीक है। ठीक है, तो उसको किस में ब्रेक डाउन किया गया, that is copper oxide plus nitrogen dioxide and oxygen निकाला गया उसमें से, ठीक है। तो क्या किया, कॉपर नाइट्रेट को तीन, तीन सब्सटेंसेस में क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया, ठीक है। तो ऐसी कॉम्बिनेशन में है जिसमें आपका कैल्शियम ऑक्साइड को और कार्बन डाइऑक्साइड को प्लस करके क्या निकाला गया, दैट इज कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है। तो आपको जो भी एग्जाम्पल याद हो आप वो लिख सकते हैं, एक से ज़्यादा एग्जाम्पल भी दे सकते हैं। ऐसा क्वेश्चन में कहीं गिवन नहीं है कि आपको एक एग्जाम्पल देना, दो दे सकते हैं, जितना आप याद है उतना लिखो, इससे मार्क्स क्या होंगे आपके बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो मा-, और क्वेश्चन भी, आंसर भी थोड़ा बड़ा लगने लग जाएगा। 12 देखते हैं, write one equation each for the decomposition reaction where energy is supplied in the form of heat, light और इलेक्ट्रिसिटी। अब आपको एक equation बतानी है सबकी, हीट, लाइट और इलेक्ट्रिसिटी की, जहाँ पे एनर्जी क्या है, हीट के फॉर्म में, लाइट की फॉर्म में और इलेक्ट्रिसिटी की फॉर्म में क्या होती है, वो सप्लाई होती हो, लेकिन वो डीकम्पोजिशन रिएक्शन होना चाहिए। अब मैंने अभी ऊपर बताया डीकम्पोजिशन रिएक्शन क्या होता है, ठीक है, तो उसी में ही आपको बताना है डिकम्पोजिशन रिएक्शन कि एक सब्सटेंसेस के अंदर से हम बहुत सारे सब्सटेंसेस को निकाल रहे हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पे क्या हो रहा है, मैंने कैल्शियम कार्बोनेट का एग्जांपल ले रखा है, that is C A C O three. तो इसके अंदर एक तो कार्बन डाइऑक्साइड निकल जाएगा और कैल्शियम ऑक्साइड निकल जाएगा अगर उसे हीट करेंगे तो। ठीक है, हीट का यूज़ हो रहा है इसमें। ऐसी लाइट का लिख सकते हो, हमने सिल्वर क्लोराइड लिया जिसमें से हमने दो सब्सटेंसेस आपके हो जाते हैं, that is silver metal and chlorine gas. ठीक है, आगे हम इलेक्ट्रिसिटी का देख लेते हैं। इलेक्ट्रिसिटी का भी है कि वाटर हम देख सकते हैं, हाइड्रोजन प्लस ऑक्सीजन क्या बनता है, वाटर बनता है। ठीक है, तो आप इसको ऐसे करके भी लिख सकते हो। ठीक है, इसको यहाँ लिख दो और इसको यहाँ लिख दो, एक ही बात है। ठीक है, आई होप आपको क्लियर हो गया होगा, तीनों के एग्जाम्पल एक ही पता होना चाहिए आपको। थर्टीन क्वेश्चन है, what is the difference between displacement and double displacement reaction. Displacement मतलब एक एलिमेंट को हुई चेंज किया जा रहा है दूसरे एलिमेंट के साथ। ठीक है, डिस्प्लेसमेंट हो रही है। और डबल डिस्प्लेसमेंट होता है कि उसमें आयंस का क्या हो रहा है, एक्सचेंज हो रहा है। ठीक है, जैसे मैंने दोनों का डिफरेंस लिख रखा है, तो फर्स्ट पॉइंट है displacement of one element by the another element take place. तो एक एलिमेंट का किसी दूसरे एलिमेंट से क्या हो रहा है, डिस्प्लेसमेंट हो रहा है। डबल डिस्प्लेसमेंट में आयंस का क्या हो रहा है, एक्सचेंज हो रहा है। ठीक है, as a general displacement may be written as that is A B plus C. तो क्या होगा, सी किसकी जगह ले लेगा, बी की जगह ले लेगा। ठीक है, तो एक एलिमेंट का क्या हुआ, चेंज हुआ। और डबल डिस्प्लेसमेंट में क्या हो रहा है, उनके आयंस चेंज हो रहे हैं, दैट इज बी जो है वो सी की जगह पे आ गया और जो आपका सी है, मतलब ऐसे बोलो ना, बी की जगह पे क्या आ गया, सी आ गया, और सी की जगह पे क्या आ गया, बी आ गया। क्या हुआ, आयंस चेंज हो गए दोनों के, तो ये क्या बन गया, that is A C plus B D. ठीक है, तो ऐसे ही आप एग्जाम्पल भी लिख सकते हैं। मैंने आपको एग्जाम्पल दे लिख रखा है, आपको ये बुक में एग्जाम्पल गिवन है, that is zinc plus copper sulphate. तो हमने क्या किया, कॉपर सल्फेट, सल्फेट का जो आयन है दैट इज कॉपर, कॉपर को, कॉपर को हमने अलग कर दिया और वो क्या बन गया, जिंक सल्फेट। हमने एक एलिमेंट को दूसरे एलिमेंट के साथ क्या कर दिया, चेंज कर दिया। ठीक है, तो जिंक डिस्प्लेस हो गया किससे, कॉपर से, फ्रॉम द कॉपर सल्फेट। ऐसी इसमें आयंस का चेंज होगा, देख सक देखते हैं H C L plus silver, और दोनों के आयंस क्या हैं आपके, दैट इज सी एल और एन ओ थ्री। तो N O three, N O three ऐसे ही रहेगा। हमने क्या चेंज किया, हाइड्रोजन और सिल्वर का एक्सचेंज कर दिया, their ions in their reactions. तो दोनों को हमने क्या कर दिया, चेंज कर दिया। तो ये एग्जाम्पल आप दे सकते हैं, इसके अलावा और भी एग्जाम्पल आप दे सकते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं फोर्टीन क्वेश्चन क्या है। In the refining of the silver the recovery of the silver from the silver nitrate solution involve displacement by the copper metal. Write down the reactions involve. ये क्वेश्चन वन मार्क्स में आ सकता है कि आपको अब क्या करना है, इसकी रिएक्शन बना के दिखाना है। अब इसमें क्या बोला गया है कि सिल्वर नाइट्रेट का जो सॉल्यूशन है उसके अंदर क्या हो रही है, डिस्प्लेसमेंट हो रही है बाय द कॉपर मेटल के साथ। तो हमें रिएक्शन लिखनी है उनकी, ठीक है। तो हमने क्या किया, सिल्वर नाइट्रेट लिया प्लस कॉपर लिया, तो हमने क्या किया, कॉपर नाइट्रेट डिस्प्लेसमेंट कर दिया कॉपर का, तो कॉपर नाइट्रेट हो गया और हमने सिल्वर को क्या कर दिया, अलग कर दिया। तो क्या एक रिएक्शन बन गया हमारा, two A G N O three plus C O that is copper, C O N O three that is copper nitrate and two A G that is silver. ठीक है, इतना क्लियर है। तो अब इसका डिस्प्लेस करना है क्या, कॉपर मेटल को, ठीक है, सिल्वर नाइट्रेट में। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा, छोटा सा क्वेश्चन था। आगे देखते हैं, what do you mean by precipitation reaction. इसमें क्या होता है, जिसमें इनसॉल्यूबल सब्सटेंस क्या होते हैं, फॉर्म्ड होते हैं, ठीक है, इनसॉल्यूबल जो कि सॉल्यूबल नहीं हो सकते हैं, ठीक है। तो अब इसके अंदर क्या हो रहा है कि हमने एज एग्जांपल में देखते हैं कि सिल्वर नाइट्रेट और सोडियम क्लोराइड लिया, तो अब इसमें क्या हो गया, अब ये यहाँ पे चला गया सिल्वर क्लोराइड हो गया और सोडियम नाइट्रेट हो गया, ठीक है, चेंज हो गया। तो दैट मीन्स क्या फॉर्म हो गए, दैट इज इंसॉल्यूबल सब्सटेंसेस हो गए, that is silver chloride and sodium nitrate. ऐसे ही आप देख सकते हो सोडियम सल्फेट और ब्रीन क्लोराइड, ब्रीन सल्फेट हो गया और सोडियम क्लोराइड हो गया, तो क्या फॉर्म्ड हो गए, इनसॉल्यूबल आपके सब्सटेंसेस फॉर्म्ड हो जाते हैं, ठीक है। बहुत ही ईजी लैंग्वेज में मैंने लिखा है, आप थोड़ा सा एक्सटेंड करके भी इसे बता सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल नंबर वन को थोड़ा सा एक्सटेंड करके आप बता सकते हो कि कैसे कैसे हुआ ये। सिक्सटीन देखते हैं, explain the following in the terms of gain और the loss of oxygen with the two examples each. अब आपको गेन और लॉस का बताना है ऑक्सीजन का, ठीक है। ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन में क्या होता है, ऑक्सीजन की जो है एडिशन होती है और हाइड्रोजन की क्या होती है, रिमूवल होती है, तो उसको आप कहते हैं ऑक्सीडेशन। एग्जाम्पल में आप देखो two C O plus O two, तो इसमें क्या हो रहा है, ऑक्सीजन ऐड है, ऐड हो रहा है, तो ये क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। ऐसे two M G plus O two, तो इसमें क्या हो रहा है, ऑक्सीजन का एडिशन हो रहा है, ठीक है। तो ये हो गए ऑक्सीडेशन। और रिडक्शन, रिडक्शन की अगर मैं बात करूँ, इसमें क्या हो रहा है, हाइड्रोजन की एडिशन होगी और ऑक्सीजन की क्या होगी, रिमूवल होगी, रिमूव हो जाएगा वो। तो जैसे मैंने एग्जांपल दे रखा है, that is C O C U O copper plus H two, तो इसमें क्या हो रहा है, आपका ओ की रिमूवल हो रही है, ऑक्सीजन क्या हो रहा है, सी यू ओ में से क्या हो रहा है, रिमूव हो रहा है ऑक्सीजन, और हाइड्रोजन में क्या हो रहा है, ऐड ऑन हो रहा है। जब ऐड ऑन हो रहा होगा ऑक्सीजन, जैसे इसके अंदर एच टू ओ के अंदर ऐड हो रहा है, तो दैट इज ऑक्सीडेशन हो रहा है। अगर रिमूवल हो रहा है ओ का, ऑक्सीजन का, तो दैट मीन्स रिडक्शन हो रहा है। तो आपको सिर्फ ये चीज़ याद रखनी है, ऑक्स और ऑक्सीडेशन और रिडक्शन क्या होता है। ठीक है, नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। अब जिंक में से क्या हो रहा है, ओ का ऑक्सीजन क्या क्या हो रहा है, रिड्यूस हो रहा है, रिमूवल हो रहा है। ठीक है, तो आप लिख सकते हैं एस ई सी ओ, ये ऑक्सीडेशन हो रहा है, इसमें ऑक्सीजन एडिशन हो रहा है उसका। ठीक है, तो आप ऐसे लिख सकते हैं। आगे देखते हैं seventeen question, a shiny brown coloured element X on heating in the air becomes black in colour. अब कोई एक एलिमेंट है जो कि एक शाइनी ब्राउन कलर का है, जब उसको हम गर्म करते हैं, हीट करते हैं, एयर के अगर हवा बहुत गर्म गर्म चल रही हो तो वो क्या होता है, ब्लैक हो जाता है। उस एलिमेंट का हमें नाम बताना है और उस ब्लैक कलर्ड कंपाउंड का भी हमें नाम बताना है। तो वो क्या हो जाता है, कॉपर होता है। कॉपर क्या होता है, ब्राउन कलर का होता है। हीट करते हैं तो वो क्या बन जाता है, कॉपर ऑक्साइड बन जाता है, ब्लैक हो जाता है कलर में। ठीक है, तो वही हमें बताना है, that is copper plus oxygen, तो क्या बनेगा हमारा, कॉपर ऑक्साइड बन जाएगा। ठीक है, आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं, बहुत ईजी क्वेश्चन है। Why do we apply paint on the iron articles. अब आयरन की चीज़ों पर पेंट क्यों करा जाता है, क्योंकि जिससे रस्टिंग ना हो, जंक ना लगे। ठीक है, क्योंकि आयरन मेटल के ऊपर क्या होता है, कुछ सब्सटेंसेस का अटैक होने लग जाता है, जैसे मॉइस्चर हो गया, एसिड हो गया, तो उसकी वजह से क्या हो जाता है, रस्टिंग हो जाती है। ठीक है, तो उस आयरन को डैमेज से बचाने के लिए हम क्या करते हैं, उसके ऊपर पेंट अप्लाई कर देते हैं। पेंट कैसे एक्ट करता है, एंटीऑक्सीडेंट की तरह अब, अब एक्ट करता है और वो आयरन के आर्टिकल्स को क्या करते हैं, डैमेज से बचाते हैं, सेव करते हैं। ठीक है, तो ये आप पूरा आंसर पढ़ सकते हो, आप पूरा अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हो, मैंने बुकिश लैंग्वेज पूरी लिख दी है आपका। ठीक है, तो आपको यहाँ तक लिखना है कि वो हमें रस्टिंग से बचाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो। Oil and fat containing food items are flashed with nitrogen why. अब ऑयल और फैट फूड आइटम्स के अंदर होते हैं, लेकिन वो नाइट्रोजन के साथ, नाइट्रोजन के साथ रिएक्ट नहीं करते। क्यों है ऐसा? अब आप पैकेट्स वगैरह देखोगे तो उसमें क्या होती है, हवा होती है, तो वो नाइट्रोजन डाल देते हैं उसके अंदर, जिससे क्या होता है, उसमें से बैड स्मेल नहीं आती, उसका टेस्ट चेंज नहीं होता। जैसे आप नॉर्मली खाना बच जाए तो उसे एटमॉस्फेयर में ऐसे ही छोड़ दो तो क्या होगा, उसका कलर, उसका स्मेल, सब कुछ, उसका टेस्ट सब कुछ चेंज हो जाएगा। जो कि बोलते हैं कि बासी खाना नहीं खाना चाहिए, तो उसमें क्या होता है, जब हम बासी खाना खाते हैं तो उसका टेस्ट चेंज हो जाता है, उसकी स्मेल आने लग जाती है, तो ये सब चीज़ें होने लगती है। तो कुछ आइटम्स पे क्या कर दिया जाता है, नाइट्रोजन फ्लैश कर दिया जाता है, जिसकी वजह से वो रिएक्ट नहीं करते हैं। ठीक है, जगह जैसे पैकेट फूड्स। अब ये लास्ट क्वेश्चन है, दैट इज़ कोरिजन और रेंसिडिटी क्या होता है। अब कोरिजन क्या होता है, कुछ सब्सटेंसेस पे क्या होते हैं, रस्टिंग वगैरह होती है, कुछ मटेरियल्स पे ख़राब हो जाते हैं, कुछ मटेरियल जो हमने अभी रस्टिंग की बात की थी, ठीक है, तो उसे ही हम कहते हैं कोरिजन। और रेंसिडिटी होता है जब फैट्स और ऑयल कुछ दिनों के लिए हम ओपन पे रख देते हैं तो उनकी स्मेल, टेस्ट सब चेंज हो जाता है। ठीक है, तो इसी फिनोमिना को हम क्या कहते हैं, रेसिडिटी कहते हैं।
ठीक है, ये तो बहुत ही इजी टॉपिक था, लास्ट टॉपिक था ना हमारा, ये बहुत ही इजी टॉपिक था। ठीक है, आई होप आपको क्लियर हो गया हो। ट्वेंटी के ट्वेंटी क्वेश्चन हमने इस इस वीडियो में कंप्लीट कर दिए हैं। ये चैप्टर पूरा कंप्लीट हो चुका है, एक दिन हम पूरा रिवीजन करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट चैप्टर आएगा आपका लाइट चैप्टर। लाइट चैप्टर थोड़ा सा बड़ा होता है और वही हम अच्छे से पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल भी पसंद आ रहा हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching. Bye bye.